नमस्कार, मैं हूं रेखा पाल और आप देख रहे हैं वाइब्रेंट लाइव न्यूज। भारत ने दो साल के अंतराल के बाद इंटरनेशनल फ्लाइट पर लगे बैन को हटा लिया है। कोरोना वायरस महामारी के कारण सस्पेंड की गई विदेशी फ्लाइट्स 27 मार्च से फिर से शुरू हो जाएंगी। नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा एक बयान में कहा गया है कि दुनिया भर में बढ़े हुए वैक्सीनेशन कवरेज को ध्यान में रखने के बाद और हितधारकों के परामर्श से भारत सरकार ने 27 मार्च 2022 यानी समर शेड्यूल 2022 की शुरुआत से भारत के लिए भारत से schedule commercial international passenger service को फिर से शुरू करने का निर्णय लिया है। केंद्र सरकार ने 27 मार्च से रेगुलर अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का संचालन फिर से शुरू करने का फैसला किया है। अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय के निर्देशों का सख्ती से पालन करना होगा। देश में कोरोना केस में गिरावट को देखते हुए यह ऐलान किया गया है। कोरोना की वजह से करीब दो साल पहले मार्च 2020 में केंद्र सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर पाबंदी लगाई थी। इस समय कोरोना के मामलों में तेजी से इजाफा देखने को मिल रहा था। इस वजह से सरकार को ये डर था कि कहीं अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के जरिए वायरस तेजी से भारत में फैल न जाए। भारत के अलावा कई मुल्कों ने अपने यहाँ पर आने वाली इंटरनेशनल फ्लाइट्स को रोक दिया था। इसमें अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस जैसे मुल्क शामिल थे। हालांकि कोविड के मामलों में आई कमी के बाद इन मुल्कों ने अपने यहाँ पर लगे प्रतिबंधों को हटा दिया था। फिलहाल खबरों में इतना ही। देश विदेश से जुड़ी खबरें देखने के लिए देखते रहिए वाइब्रेंट लाइव न्यूज। निर्भय सत्य, जनता की आवाज।